अयोध्याने का मन 22 तारीकों न बनाए प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार किये के लिए 22 जनवरी को आप सभी अपने घरों में मैं पूरे देश के 140 करोर देशवासियों को अयोध्या की इस पवित्र भूमी से प्रांथना कर रहा हूं अयोध्या की प्रभु राम की नगरी से प्रांथना कर रहा हूं मैं 140 करोर देश वाचियों को हाथ जोड करके प्रार्षना कर रहा हूँ कि आप 22 जनवरी को जब अविध्या में प्रभुराम विराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देश वाचियों से एक कर्बद प्रात्रा और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साथ्षी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या आएं लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना संबव नहीं है अयोध्या में सबका पहुंटना बहुत मुश्किल है अर इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर प्रदेश के विशेश करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़ करके प्रणाम के साथ प्रार्थना है मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार वीधी पुर्वक कारकम हो जाने के बाद 23 तारी के बाद अपनी सुभीता के अनुसार वो अयोध्या आएं अयोध्याने का मन 22 तारी को न बनाए प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार कीजिए